काफ़ी स्टूडेंट्स का सवाल होता है कि सर GATE एग्ज़ाम में बहुत पढ़ना पड़ता है, इतने सारे टेक्निकल सब्जेक्ट्स, फिर Aptitude भी है, फिर मैथ्स भी है, हमसे ना हो पाए एक साल की तैयारी। वैसे तो एक साल से ज़्यादा की तैयारी लगती है अगर आप ज़ीरो से स्टार्ट कर रहे हो। तो उनका सवाल होता है सर कैसे तो करके मुझे पीएसयू जाना है, सरकारी जॉब चाहिए, तो प्लीज़ ऐसे बताइए कि कोई अपॉर्चुनिटीज़ है जिसमें हम पीएसयू जा सके without writing the GATE exam. तो आज का वीडियो उसी पर है, डिटेल में चर्चा करेंगे। सबसे पहला पॉइंट, यस आप जा सकते हो पीएसयूज़ में, आप जा सकते हो without writing the GATE exam, without being the topper of the GATE exam और अंडर हंड्रेड रैंक। कैसे? आपको इंजीनियरिंग के बाद एक अच्छी जॉब पकड़नी है कहीं पर, ठीक है, एक्सपीरियंस लेना है, फिर वो एक्सपीरियंस के बेसिस पर पीएसयू रिक्रूट करती है। उनका नोटिफिकेशन आता है वेबसाइट पर, फॉर एक्सपीरियंस प्रोफेशनल ये जॉब अपॉर्चुनिटी है। मैं Job Updates चैनल पर आपको कई बार ये अपडेट्स देते रहता हूँ दैट अगर आपने मैकेनिकल इंजीनियरिंग किया है और अगर आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस है तो आप ईसीआईएल में जा सकते हो, ठीक है। दो साल का एक्सपीरियंस है तो कोई और पीएसयू है वो रिक्रूटमेंट निकालती है, तीन साल का है, चार साल का है, तो ऐसे हर एक्सपीरियंस ईयर्स के लिए अपॉर्चुनिटीज़ रहती है। और कैसे तो करके अगर आप एक बार पहुंच गए ना वो पीएसयू में, फिर तो क्या है, फिर थप्पा लग जाएगा परमानेंट जॉब। फिर अगर रिटायर होना है वहाँ पर तो हो जाओ, नहीं होना है तो स्विच मार लो, ठीक है। तो ये एक तरीका है कि एक्सपीरियंस ले करके आप आगे बढ़ सकते हो। पर इसमें एक कैच है। कैच क्या? सर मैं तो हूँ सिविल इंजीनियर, बट मैंने तो साइट की काम की नहीं, मैंने तो टीसीएस एक्सेंचर में IT का काम किया, तो क्या वो एक्सपीरियंस चलेगा? नहीं चलेगा। जिस ब्रांच में हो उस ब्रांच के डोमेन का ही एक्सपीरियंस चाहिए, तब ये पीएसयू में मिलेगा। <clears throat> सोच रहे हो इलेक्ट्रॉनिक्स हो और आपने IT में काम किया <clears throat> और आपका एक्सपीरियंस काउंट हो जाए, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो 99% ऐसा नहीं होगा। तो ये पहला पॉइंट था। अब दूसरा पॉइंट, सर पीएसयू अगर जाना हो तो GATE एग्ज़ाम से तो बहुत कंपटीशन होता है, इतना सारा रैंक होता है, कोई और तरीका है? हाँ है, पीएसयू अपना खुद का एग्ज़ाम निकालती है, उसमें पार्टिसिपेट कर लो, पर सिलेबस तो वही होगा जो GATE में होता है, technical subjects plus non tech, वो होगा ही होगा, ठीक है। लेवल थोड़ा सा कम होगा। GATE में क्या है, मॉडरेट टू टफ लेवल के अच्छे सवाल पूछ लिए जाते हैं, पर जब वो खुद के एग्ज़ाम निकालते हैं ना, जैसे एचपीसीएल खुद का एग्ज़ाम निकालता है, डीएफसीसीआईएल खुद का एग्ज़ाम निकालता है, ऐसे एचएएल है, ऐसे बहुत सारे एग्ज़ाम्स हैं, ठीक है, जो पीएसयू कहती है कि हम GATE के थ्रू नहीं जाएंगे, हम खुद का एग्ज़ाम निकालेंगे, आप यहाँ से पार्टिसिपेट करो। तो यहाँ पर लेवल ईजी होता है कंपेयर टू GATE, ठीक है, level easy compare to GATE. तो ये आप कोशिश कर सकते हो, अगर निकल जाए तो बढ़िया है, ना निकले तो फिर और एग्ज़ाम्स है तो अटेम्प्ट्स देते रह सकते हो, ठीक है। ये एक चीज़ है कि आप पीएसयू जा सकते हो विदाउट GATE. अच्छा, एक और है institute BARC, Bhabha atomic research centre, जो कहती है कि आप हमारे इसमें दो प्रोग्राम होता है, एक प्रोग्राम सीधा जॉब दिलाता है, दूसरा प्रोग्राम काइंड ऑफ एम टेक के तरह ही होता है और फिर आपको जॉब मिलती है, ठीक है। तो वो कहते हैं कि आप हमारा एग्ज़ाम क्लियर कर लो, हम आपको चाहे तो आपको एम टेक करना है तो I T में भेज देंगे, पी एस यू नौकरी चाहिए तो उधर भी भेज देंगे, बट हमारे थ्रू आप जा सकते हो without writing the GATE exam. तो ये एक सुविधा है, बी आर सी का एग्ज़ाम आप लिख सकते हो, जिसमें टेक होता है, नॉन टेक कम ही होता है, Aptitude पूछते नहीं है, उनको टेक्निकल स्टूडेंट चाहिए, ठीक है। तो ये एक आपका बेनिफिट होगा। अब वो अगर नहीं करना है आपको बी आर सी भी तो आप ई एस ई कर सकते हो, बट ई एस ई तो यार काफ़ी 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 टफ है कंपेयर टू दी GATE. सिर्फ सिलेबस के रिस्पेक्ट में नहीं, सिलेबस तो है ही, तीन राउंड भी होते हैं, ऑब्जेक्टिव, थियरी और फिर इंटरव्यू, ठीक है। उसमें कम वैकेंसी भी है, सो हाई कंपटीशन, तो आप इसमें प्रॉब्लम्स तो देखो, हाई कंपटीशन, फिर सिलेबस भी बहुत ज़्यादा नॉन टेक का, टेक का पढ़ना भी बहुत पड़ता है, ठीक है, वैकेंसी भी कम है, और, और ये साल में एक ही बार एग्ज़ाम होती है। तो अगर आपको अटेम्प्ट लेना, इसके लिए मैं कहता हूँ ई एस ई क्या है, ऑप्शनल रखो आप, कि अगर कहीं पर सेटल हो गई पी एस यू सरकारी नौकरी में या कहीं प्राइवेट जॉब में, और फिर अगर इच्छा है कि ई एस ई दे करके हमको अच्छी अपॉर्चुनिटी चाहिए सरकार के अंदर, तो आप जाना, बाकी टफ बहुत ज़्यादा एग्ज़ाम है, ठीक है। अच्छा, अगर वो नहीं करना कि सर इजी तरीका बताओ, तो इजी तरीका ए आई ए टी सी है, बेस्ट तरीका है। थर्टीन लाख पर एनम की पैकेज मिल जाती है, टेक वेक पढ़ने का ज़रूरत ही नहीं, इलेक्ट्रॉनिक्स से हो, मैकेनिकल से हो, कोई भी ब्रांच से हो अप्लाई कर सकते हो, कोई टेक का नॉलेज ज़रूरत नहीं है, जो आपका कोर है उसका भी ज़रूरत नहीं है, तो किस चीज़ का ज़रूरत है इसमें? आपको चाहिए नॉन टेक स्किल्स, एप्टी हो गया, अंग्रेजी हो गया, ठीक है, और जनरल साइंस हो गया, जो बहुत ही बेसिक सा होता है, कम मार्क्स है इंग्लिश एंड जनरल साइंस के। फिर आपका हो गया मैथ्स एंड फिजिक्स, ठीक है, ये चीज़ है, इस पर काम करो और बढ़िया सी ए आई ए टी सी की नौकरी ले लो, परमानेंट जॉब होती है और काफ़ी अच्छी वैकेंसी निकालते हैं, तो हर साल होता ही है ये, तो आपको ये अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी, ठीक है। वैसे भी जो हमारा ए टी सी किस में काम करता है, एयरपोर्ट्स में, तो एयरपोर्ट्स में आप देखोगे तो डिमांड काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए नौकरी ज़्यादा होगी क्योंकि बहुत सारे एयरपोर्ट्स बनने वाले हैं, तो बहुत सारे ए टी सी ऑफिसर चाहिए। तो इस केस में आप इस पर डेफिनेटली आप मान सकते हो हर साल वैकेंसी निकलेगी, अच्छी वैकेंसी निकलेगी, तो प्रिपरेशन में लगो। ये मत समझना अरे वाह ये तो मैं दो महीने में ख़त्म कर लूँगा, ऐसा नहीं होगा। इसमें प्रॉब्लम क्या है, इसमें पर क्वेश्चन जो है कम मिनट मिलता है, तो फिर कौन सा क्वेश्चन छोड़ना है, कौन सा सॉल्व करना है, क्या सिलेबस है, अच्छे से आपको करना पड़ेगा। वैसे तो इलेवन ट्वेल्थ एन सी ई आर टी पर ही बेस्ड है, बट क्या है, without practice you can not win any war, वो बात है, करना पड़ेगा, ठीक है। तो मेहनत तो है बट ईजी है compare to the GATE exam, okay. फिर है हमारे पास नॉन टेक एग्जाम्स, जैसे बैंकिंग एग्ज़ाम हो गया, ठीक है, बैंक सीनियर सीनियर नहीं बैंक पीओ का एग्ज़ाम होता है, प्रोबेशनरी ऑफिसर होता है, ठीक है। और भी ऐसे एग्ज़ाम्स होते हैं, नॉन टेक एग्ज़ाम्स, टीचर बनना है तो सी टेट एग्ज़ाम है, और भी बहुत सारे एग्ज़ाम्स है, तो आप उसके लिए ट्राई कर सकते हो। अक्सर इंजीनियर वो ट्राई नहीं करते हैं क्योंकि हाई लेवल से फिर ग्रुप सी पर जाना मज़ा नहीं है, राइट। उनको ग्रुप ए ग्रुप बी वाली पोजीशन चाहिए, सी में नहीं जाना उनको। तो ये सारी चीज़ है। इसके अलावा अगर हम देखें तो एस एस सी जे ई का भी एग्ज़ाम है। S S C J E का एग्ज़ाम है, अगेन ये GATE से कम लेवल का टफनेस है, ठीक है, GATE से काफ़ी कम लेवल का है। सिलेबस जो है वो GATE की तरह ही है, तो यहाँ पर भी आपको एप्टी पढ़ना पड़ेगा, आपको बाकी चीज़ करनी पड़ेगी, कोई कटौती आपको मिलेगी नहीं, टेक पढ़ना पड़ेगा, बट लेवल कम होगा, ठीक है। फिर तो एक है कि आप GATE ठीक ठाक से पास हो जाओ, बट ठीक ठाक से आईआईटी मिलेगी नहीं, पर जो आईआईटी मिले तो वहाँ से एक पीएसयू का चांस है, बट काफ़ी काफ़ी कम रेशियो आता है, लेस देन मान लो ना two percent of the overall job portfolio, ठीक है, कि पीएसयू आकर के रिक्रूट करती है जनरली। बट है एक चांस है, मैं ये नहीं कह रहा कि नेग्लिजिबल है, but there is a chance कि आप एम टेक इन आईआईटी करो और वहाँ से पीएसयू ग्रैब करो, बट आईआईटी में जाने के लिए भी अच्छा रैंक चाहिए तो GATE तो पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है। तो एक इसलिए ऑप्शनल है कि यहाँ से भी एक चांस होता है, नहीं तो अक्सर क्या करते हैं मालूम है, आईआईटी में स्टूडेंट जाते हैं, एमटेक करते हैं, फिर वापस से GATE लिखते हैं, GATE में अच्छा रैंक लेकर के पीएसयू जाते हैं, तो ऐसा कई बार करते हैं। तो ये एक सिनेरियो हमको देखने मिला है, दो साल का उनका एमटेक प्रोग्राम होता है, तो वो ट्राई करते रहते हैं, फर्स्ट ईयर हो गया तो फिर छोड़ देते हैं बीच में, नहीं तो सेकेंड ईयर हो गया तो फिर पीएसयू, फिर वो प्लेसमेंट वेसमेंट बैठते ही नहीं है। तो ये सारे तरीके हैं, आपको अगर पीएसयू चाहिए विदाउट GATE तो ये सारा आप टेक्निक यूज़ कर सकते हो। और सरकारी नौकरी अपना एक बेनिफिट है, वर्क लाइफ बैलेंस है, एक रुतबा है, समाज में इज्जत है, फिर परमानेंट जॉब रहती है, कोई निकाल नहीं सकता, सैलरी बढ़ती रहती है, अलाउंसेस इतने मिलते हैं, घर मिलता है, बाकी चीज़ मिलती है, तो उनके बेनिफिट्स है। इसलिए जो स्टूडेंट्स है वो पीएसयू जॉब्स को प्रेफर करते हैं। एंड प्राइवेट जॉब में कोई ख़राबी नहीं है, बट फिर वो डिपेंड करता है, सबका अपना अपना रिक्वायरमेंट है। किसी को बहुत पैसे कमाने हैं, प्राइवेट जॉब इज़ बेस्ट, किसी को फॉरेन अपॉर्चुनिटी चाहिए, प्राइवेट जॉब इज़ बेस्ट, ठीक है। किसी को high tech infrastructure, full AC, full एकदम आपको वैसे जो मूवीज़ में देखते हो वैसे high end and high tech चाहिए, then private jobs are the best for you guys, ठीक है। तो सरकार का अपना एक अलग डोमेन है, एक अलग एनवायरनमेंट है, तो अगर आपको ठीक लगे तो आप जा सकते हो। तो यही बातें थी, और अगर आपके ऐसे कोई भी सवाल हो जो आपको पूछना हो, आपको और भी जानकारी चाहिए, आप मुझे पूछ सकते हो। काफ़ी सालों से मैं गाइड कर रहा हूँ स्टूडेंट्स के, तो वही आपके भी क्वेरीज रहे होंगे, ठीक है। कहीं ना कहीं आपको डाउट्स आते हैं तो आप पूछ सकते हो। I will create videos on them. Thanks for watching this video.